जी आपका Sports Hour पर और मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे rajasthan royals के स्क्वाड के बारे में। देखिए मिनी ऑक्शन से पहले कितनी Balance rajasthan royals की टीम लग रही है, हल्ला बोल होगा या डब्बा गोल होगा ये तो एज ऑफ now अभी हम नहीं बता सकते नेक्स्ट सीजन के लिए, लेकिन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कोर ग्रुप है आपके पास। बस आपने ये फाइन ट्यून करना है कि आपने इंडियन डोमेस्टिक प्लेयर्स पर किस तरीके से इन्वेस्ट करना है, वरना आपका Balance बहुत जबरदस्त लग रहा है। होल्डर आपने रिलीज करें, ऑबर्ट मकॉय आपने रिलीज कर दिए, तो उनको आप रिप्लेस कैसे करोगे? ट्रेंट बोल्ट आपके पास हैं, आपने आवेश ट्रेड कर लिए, तो किस तरीके से स्क्वाड नजर आ रहा है rajasthan royals का, उस पर एक बार नजरें डालते हैं और देखते हैं कि कहां पर there is a scope of improvement, कहां पर आप और बेहतर कर सकते हैं और किस तरीके से अपना राइट Balance वहां पर बिठा सकते हैं। तो देखते हैं जी, टीम देखते हैं। ये है जी आपके सामने स्क्वाड चल रहा है। रिटेन प्लेयर्स की लिस्ट पहले मैं आपको बता देता हूं, फिर हम बात करेंगे कि किस तरीके से ऑर्डर नजर आ सकता है। संजू सैमसन है, जॉस बटलर हैं, शिमरन हेटमायर हैं, यशस्वी जायसवाल है, ध्रुव जुरेल बहुत इंप्रेस करा, मतलब आप कह सकते हैं कि जब इंपैक्ट प्लेयर का रूल आपको नजर आया आईपीएल में तो इसका एक भरपूर फायदा इस खिलाड़ी ने उठाया। ध्रुव जुरेल बहुत स्पेशल प्लेयर है। रियान पराग भाई आईपीएल में वो खरे नहीं उतरे हैं जो सारी उनसे उम्मीदें रहती हैं, जो आप कह सकते हैं ना कि एक्सपेक्टेशंस बहुत रहती हैं स्पेशल प्लेयर से, लेकिन वो हाईएस्ट लेवल पे ना वो सारी चीज रेप्लिकेट करने में नाकाम रहा है जो वो डोमेस्टिक में करता है। अभी भी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में रियान पराग के बल्ले ने खूब जलवा दिखाया और आप कह सकते हैं he was the highest run getter. तो कहीं ना कहीं अगर वो परफॉर्मेंस रिफ्लेक्ट कर पाई rajasthan royals के लिए तो आपको सारे बहुत अच्छा Balance नजर आता है। यशस्वी जॉस बटलर का एक धमाकेदार ओपनिंग डुओ जो आपके लिए टूर्नामेंट की आप कह सकते हैं नींव सेट कर दे। Then आपके पास संजू सैमसन है। माइंड you Sanju Samson की भी ब्रेक थ्रू सीजन नहीं आ रहे जितना स्पेशल वो खिलाड़ी है। तो कहीं ना कहीं जब उससे वो खिलाड़ी, जब उससे वो परफॉर्मेंसेस आएंगी ना, तब आपको और ज्यादा ये पावर पैक्ड आपको टॉप ऑर्डर नजर आएगा। अब आपको वही है कि आपने देवदत्त पडिक्कल को आप कह सकते हैं ट्रेड कर दिया और आपने आवेश खान को रख लिया अपने पास। तो देवदत्त पडिक्कल को आप यही देख रहे थे कि वो बहुत ज्यादा आप उनको ऊपर नीचे कर रहे थे, कभी आप टॉप ऑफ the order खिला दे रहे हो, कभी आप मिडिल में खिला दे रहे हो, तो वो स्टेबिलिटी नहीं थी। तो rajasthan royals की मैनेजमेंट ने, थिंक टैंक ने ही आप कह सकते हैं बेहतर समझा फ्रेंचाइजी के लिए कि आप उनको भाई ट्रेड ही कर दो, अब हम किसी और के पास जाएंगे, लेकिन वो एक आप कह सकते हैं स्लॉट है जिसको आपको भरना होगा। अदरवाइज जो इंडियन प्लेयर्स का कोर ग्रुप हम बात करते हैं ना, चलिए यशस्वी हैं, संजू है, आपने मिडल में भी चाहिए। अनटिल अनलेस रियान पराग एक स्पेशल सीजन निकाल दें जैसा उनका स्मैट गया है, अगर उस तरीके की परफॉर्मेंस एनीवे नियर आ गई ना आईपीएल में, तो Rajasthan they have hit a jackpot. और भाई ये बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस देने के काबिल है पूरी टीम। फिर आपके पास शिमरन हेटमायर है, तो आपके पास जॉस बटलर, शिमरन हेटमायर, दो क्वालिटी ओवरसीज पिक्स हैं आपके टॉप ऑफ द ऑर्डर. और फिर आपके पास जो हम देखते हैं बाकी ऑप्शंस, बॉलिंग हैवी ये टीम बहुत ज्यादा है। मुझे लगता है मिडिल में एक इंडियन बैटर का वहां होना और एक क्वालिटी इंडियन बैटर का होना इस टीम के लिए वो सारी चीजें। देवदत्त पडिक्कल की रिप्लेसमेंट जो आप देखते हैं, मिडल ऑफ the order आप किसको देखते हैं, तो I think impact player का रूल होता है। फिर आपके पास ध्रुव जुरेल भी हैं, तो कहीं ना कहीं आपने दो तीन खिलाड़ी को, दो खिलाड़ी एटमोस्ट पिक कर सकते हो आप, क्योंकि आपके ओवरसीज कॉम्बिनेशन नजर आता है। अगर आपने एक ओवरसीज बैटर भी पिक करना है तो उसके लिए भी दुनिया भर के ऑप्शंस है। डैरिल मिशेल है इस बार, डैरिल मिशेल कीवी बैटर जो मिडल में बहुत अच्छा खेलते हैं, वो आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकते, पिक हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको ये देखना होगा कि आपका बाकी कॉम्बिनेशन क्या आपको अलाउ कर रहा है कि let us suppose अगर मैं मिडल ऑर्डर में यहां पर डैरिल मिशेल को रख दें तो फिर मेरे पास क्या होंगे, बटलर, डैरिल मिशेल और शिमरन हेटमायर, तीन क्वालिटी ओवरसीज बैटर्स हो जाएंगे। लेकिन फिर मेरे पास ये क्वेश्चन नहीं रहेगा कि मैं दो ओवरसीज के बाद जा पाऊं, जो कि अगर स्पिन ट्रैक है तो आप जैम्पा, ट्रेंट बोल्ट के साथ जा सकते हैं, अदरवाइज आपके पास काफी सॉर्टेड ये इलेवन है। इसके अलावा मैं अगर आपको बात बताऊं, I think आवेश खान को ट्रेड ही इस वजह से किया गया है। आप अपने इंडियन बॉलिंग डेप्थ को ना और ज्यादा बढ़ाना चाहते हो। आवेश का पिछला सीजन ही सही नहीं गया था, उसके अलावा आवेश ने बहुत जबरदस्त करा है, चाहे दिल्ली के लिए, दिल्ली कैपिटल्स के लिए वो ब्रेक थ्रू सीजन आया था उनका, जहां इन्होंने नॉक के रबाडा को भी, मतलब आप कह सकते हैं अपनी परफॉर्मेंस से उनके भी आगे निकल गए थे। और उसके अलावा जब एलएसजी के लिए पहला सीजन था तो वो एक बहुत ही आप कह सकते हैं कारगर आपके लिए ये ट्रेड डील हो सकती है जो आपने आवेश खान को लखनऊ से अपनी तरफ खींच लिया है। रविंद्र अश्विन आपके पास हैं, यूजी चहल आपके पास हैं, प्रसिद्ध कृष्णा आपके पास हैं, संदीप शर्मा आपके पास हैं, ट्रेंट बोल्ट आपके पास हैं। भाई बॉलिंग आपकी सॉर्टेड है। कहीं ना कहीं जब आपके पास नवदीप सैनी, प्रसिद्ध कृष्णा, आवेश खान जैसे Indian bowling fast bowling talents हो, तो ये हर टीम के पास नहीं है। हर टीम ढूंढ रही है कि हमारे पास इंडियन फास्ट बॉलर्स और बेहतर हैं, लेकिन ये पूरी सॉर्टेड है। I think इससे ज्यादा कंप्लीट बॉलिंग में आप ज्यादा किसी को नहीं रखोगे। अश्विन, यूजी और Zampa, three of the best bowlers IPL में जो हैं, स्पिन बॉलर्स की मैं बात कर रहा हूं, एक ही ग्रुप में लाने, तो राजस्थान ने मतलब पैक्ड एकदम ग्रुप अपना तैयार किया है। लेकिन वही है कि दो एक खिलाड़ी को आप, आप जैसे बटलर पर ओवर डिपेंडेंसी, यशस्वी जायसवाल का पिछला सीजन ब्रेक थ्रू गया था तो आपको रह गए यशस्वी बटलर ही करते रहते हैं, लेकिन जब क्रूशियल स्टेजेस आएंगी, बड़ी स्टेजेस आएंगी, वहां पर आप लैक कर जाते हो, तो कहीं ना कहीं आपको वो डिपेंडेंसी हटानी होगी। संजू सैमसन के लिए ब्रेक थ्रू सीजन आ जाए, फिर आपके पास शिमरन हेटमायर बीच में जो कंसिस्टेंटली रन करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको दो खिलाड़ी और ऐसे ऐड करने होंगे जो रिलायबिलिटी, जो डेप्थ दे आपकी, आपकी बैटिंग को। आपने किन खिलाड़ियों को रिलीज कर दिया, जो रूट सेंस बनता ही नहीं था, मतलब उनका जगह बनती नहीं थी इस इलेवन में, तो जो रूट हो गए, अब्दुल बासित हो गए, जेसन होल्डर आप देखते हैं कि यार वो मिक्स में रहता है, बहुत क्वालिटी ऑपरेटर हैं, लेकिन वो परफॉर्मेंस रिफ्लेक्ट नहीं करी पिछले साल, तो I think उनको रिलीज करना, अपने पैसे भी वहां पर बचाए। तो ओवरऑल हम देखते हैं आकाश वशिष्ठ हो गए, कुलदीप यादव हो गए, Obed McCoy एक क्वालिटी टी ट्वेंटी बॉलर आपने रिलीज कर दिए, तो क्या आप एक ओवर ओवरसीज पिक की हम बात करते हैं, ट्रेंट बोल्ट का बैकअप कौन होगा एक फास्ट बॉलिंग ऑप्शन, तो वो भी आपके पास दुनिया भर के ऑप्शन है। तो आपके पास ठीक ठाक पर्स रिमेनिंग है, तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ rajasthan royals एक एक अच्छा बॉलर और एक अच्छा इंडियन बैटर मिडल ऑर्डर में वहां पर Manish Pandey has been release, मतलब मैं मनीष पांडे को देखता हूं एक क्वालिटी इंडियन बैटर जो आपको बीच में एक एक स्टेबिलिटी देता है। या चाहे आप बात कर लीजिए, देखिए केदार जाधव, केदार जाधव भी मुझे एक क्वालिटी इंडियन बैटर लगते हैं जो बीच में आपको स्टेबिलिटी देते हैं विद द बॉल. तो मनीष पांडे, केदार जाधव इसमें बीच में आ जाएं जो आपको देवदत्त पडिक्कल वाला रोल आपको करके दे दें या उनसे बेहतर ही करके दे दें, तो वो आपके लिए एक मास्टर स्ट्रोक हो सकता है। अदरवाइज बॉलिंग इतनी सॉर्टेड है यार, तीन इंडियन पेसर, मतलब आप ट्रेंट बोल्ट के साथ आप आवेश और प्रसिद्ध कृष्णा का कॉम्बिनेशन चला सकते हो, आप नवदीप सैनी है आपके पास और आपके पास संदीप शर्मा है, तो बॉलिंग एकदम पैक्ड है यार, बॉलिंग एकदम पैक्ड है ये। तो ओवरऑल हम देखते हैं कि ये कॉम्बिनेशन आपको यार टाइटल विनिंग कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि आपको बस एक दो खिलाड़ियों की कमी होती है। अब यहां पर आपको वही लग रहा है कि आपको top of the order top three four बड़े तगड़े हैं, बीच में आपके पास शिमरन हेटमायर है, लेकिन उनके अलावा क्या वो बैटिंग डेप्थ देने वाला खिलाड़ी कहां है? तो आपने बस वही एक पिक, मुझे लगता है दो खिलाड़ी, एक तो आपको ट्रेंट बोल्ट का एक ओवरसीज बैकअप चुनना होगा जो आपके पास दुनिया भर के ऑप्शंस हैं इस आईपीएल में, इस आईपीएल जो मिनी ऑक्शन होने वाला है 19 दिसंबर को, तो आपके पास वहां पर स्पेंसर जॉनसन हो गए, मिस स्टार्क, पैट कमिंस, उनके लिए तो भाई देखते हैं कि दुनिया भर के वहां पर बहुत ज्यादा पैसा खर्चा जाएगा, लेकिन आपको एक स्मार्ट पिक वहां पर करनी होगी कि ट्रेंट बोल्ट नहीं, एक लेफ्ट आर्म, जो ट्रेंट बोल्ट तो भाई बेस्ट है ही, लेकिन ट्रेंट बोल्ट नहीं तो कौन? तो एक ओवरसीज फास्ट बॉलर आपको पिक करना होगा। स्पिन बॉलिंग आपसे तगड़ी किसी की है ही नहीं, जितनी वैरायटी जितनी डेप्थ आपके पास है। Top of the order Sanju Samson, Yashasvi Jaiswal एक एक्सप्लोसिव ओपनिंग प्लेयर है। संजू सैमसन को बहुत, मतलब वो कह सकते हैं उन एक्सपेक्टेशन पे खरा उतरना होगा जो उनसे उम्मीदें रहती हैं। तो कहीं ना कहीं भाई मेरे को एक बस वो लगता है जो आपने चार पांच छह में वो आप कैसे मनूवर करते हैं या आप किस तरीके से खिलाड़ियों को वहां पर पिक करते हैं, तो मुझे लगता है कि यार ये बहुत क्वालिटी लाइनअप आप तैयार कर चुके हैं ऑलरेडी, बस आपने फाइन ट्यून करना है। दो खिलाड़ी मिडिल में, एक आप फिनिशर भी देख सकते हैं कि शिमरन हेटमायर के अलावा कोई इंडियन फिनिशर आपको मिल जाए तो आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस है वहां पर, और एक आपको ट्रेंट बोल्ट का बैकअप वहां पर चाहिए क्योंकि आपने ऑबेड मैकॉय और जेसन होल्डर को भी रिलीज कर दिया। सो लेट्स सी भाई किस तरीके से rajasthan royals मिनी ऑक्शन में अपनी स्ट्रैटेजी के साथ उतरता है और उन खामियों को पूरा करता है जो बस इस टीम को कंप्लीट टीम होने से रोक रहा है। आई थिंक परफेक्ट टीम में बनाने में आप एक तगड़ी ऑक्शन स्ट्रैटेजी के साथ जा सकते हो और एक बहुत अच्छा ग्रुप तैयार कर सकते हो। तो लेट्स सी मिनी ऑक्शन में हल्ला बोल होगा और पिंक आर्मी की जो हम बात करते हैं, क्या ये मिनी ऑक्शन में भी उसी स्ट्रैटेजी के साथ जाएंगे जैसे इन्होंने पिछली बार ग्रुप तैयार करा था, क्योंकि दुनिया मान रही थी और इतने सारे बॉलर्स आपने जमा कैसे कर लिए, बाकी टीमें कर क्या रही थी। तो कहीं ना कहीं इस बार उन्हें वो डोमेस्टिक प्लेयर्स पर, इंडियन प्लेयर्स पर कैश इन करना है। फिलहाल मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।